जब जपान में किसी के बाल बड़े हो जाते है तो वो गंजे हो जाते है जब अमेरिका में किसी के बाल बड़े हो जाते है तो वो कैप पैन लेते है पर जब इंडिया में किसी के बाल बड़े हो जाते है तो लग रहा हूँ ना सैलमन भॉई जब जपान में किसी को स्कूल नहीं जाना होता है तो वो एप्लिकेशन लिख कर भेज देते है जब अमेरिका में किसी को स्कूल नहीं जाना होता है तो वो अपने पैरेंट्स से डारेक्ट बोल देते है पर जब इंडिया में किसी को स्कूल नहीं जाना होता है तो अरे क्या हुआ बेटा वो मेरा पैरदर्द हो रहा है इस्कूल नहीं जा पाऊंगा ओहो कोई नहीं और तब जाकर उन्हें चैन मिलता है जब जपान में स्टूडेंट को कुछ सोचना होता है तो वो अपने दोस्त से डिसकस कर लेते है जब अमेरिका में स्टूडेंट को कुछ सोचना होता है तो वो गूगल में सर्च कर लेते है पर जब इंडिया में स्टूडेंट को कुछ सोचना होता है तो और तब जाकर उन्हें चैन मिलता है हुआ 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 हुआ